आधार कार्ड में एक नया पोर्टल लॉन्च किया गया है। इस पोर्टल के ज़रिए आप कभी भी किसी भी टाइम अपने आधार कार्ड में कोई भी डेटा आसानी से चेंज कर सकते हैं। आज की वीडियो में हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे कि किस तरीके से आप अपने डेटा को चेंज कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
आप सबसे पहले यहाँ पे सर्च करेंगे U I D A I. जैसे यहाँ पे सर्च करेंगे आप पहले वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने एक नया पेज खुलेगा। यहाँ पे हमें एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है माई आधार। माई आधार पे हम क्लिक कर देंगे। चलिए हम माई आधार पर क्लिक कर देते हैं। जैसे ही हम माई आधार पर क्लिक करेंगे हमारे सामने राइट साइड पे एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है अपडेट योर आधार। यहाँ पर क्लिक करके आप अपने नज़दीकी आधार सेवा को जान सकते हैं कहाँ पर है दुकान। इसके बाद आप यहाँ पे अपने आधार कार्ड अगर चेंज करवाया है तो यहाँ पे इसका अपडेट हिस्ट्री देख सकते हैं। यहाँ पर क्लिक करके आप अपने आधार कार्ड में डेटा को चेंज कर सकते हैं। चलिए हम इस पर क्लिक करके आधार कार्ड के डेटा को चेंज करते हैं। अब हमें यहाँ पर देखिए लॉगिन करना है, अपने आधार कार्ड में लॉगिन करना है। यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे आपको अपना आधार कार्ड नंबर लिखना है। यहाँ पे इस कैप्चा को यहाँ पर फिल कर देना है। सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है। आपके Aadhaar card register mobile number पर ओटीपी जाएगा। ओटीपी फिल करके लॉगिन पर क्लिक कर देंगे। आपके सामने नया पेज खुल जाएगा। यहाँ से आपके राइट साइड में कॉन्टैक्ट टाइप का लिस्ट दिख रहा है। आप वहाँ पे जाके अपने आधार कार्ड को देख सकते हैं। यहाँ पर आपके आधार कार्ड का फ्रंट और रियर दोनों आएगा। यहाँ पर नीचे दिया है फ्लिप करके आप पीछे के पार्ट को भी देख सकते हैं। चलिए हम इसे बंद कर देते हैं। अब हम यहाँ पर देखते हैं कि हमें कौन-कौन सी फैसिलिटी देती है आधार कार्ड अपडेट करने के लिए। यहाँ पे आधार कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे पीवीसी आधार कार्ड बना सकते हैं। यहाँ पे हम अपने आधार कार्ड का डेमोग्राफिक डेटा चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे हम जान सकते हैं कि हमारे बैंक में आधार कार्ड लिंक है या नहीं है। यहाँ पे जनरेट कर सकते हैं वर्चुअल आईडी को, लॉक अनलॉक कर सकते हैं बायोमेट्रिक्स को, लॉक अनलॉक कर सकते हैं आधार को। यहाँ पे ऑफलाइन केवाईसी कर सकते हैं आधार कार्ड में। चलिए जैसे हमें अपने आधार कार्ड में बायोमेट्रिक या फिर डेमोग्राफिक डेटा को चेंज करना है तो यहाँ पर हम क्लिक कर देंगे। इसके बाद हम प्रोसीड टू अपडेट आधार पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर देखिए जैसे हमें नाम चेंज करना है तो हम नाम पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप चाहे तो जेंडर भी चेंज कर सकते हैं, एड्रेस भी चेंज कर सकते हैं, नेम भी। हमें नेम चेंज करना है तो हम नेम पर क्लिक कर देंगे। प्रोसीड टू अपडेट आधार पर अब हमारे सामने एक नया पेज खुल के आएगा। यहाँ पे देखिए जैसे लिखा है शैलेंद्र भारती। अगर हमें यह नाम सही करना है तो यहाँ पर हम लिखना चाहते हैं जैसे शैलेंद्र कुमार भारती, तो यहाँ पर हम सही नाम लिख लेंगे।
आपको जो नाम सही लगे आप यहाँ पे वो नाम सही करके लिख सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर अपना नाम सही कर लिया है। सही करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऐसी डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है जिसमें आपका नाम सही हो। जैसे हम यहाँ पे उस डॉक्यूमेंट से रिलेटेड हाई स्कूल का मार्कशीट डालना चाहते हैं, तो चलिए हम यहाँ एजुकेशन पर क्लिक कर देते हैं। एजुकेशन इंस्टीट्यूट पर क्लिक करके यहाँ पर अपना हाई स्कूल मार्कशीट अपलोड करेंगे। यहाँ पर क्लिक करके अपने डॉक्यूमेंट को अपलोड करेंगे, कंटिन्यू कर देंगे। इसके बाद आप जिस फाइल में भी अपना डॉक्यूमेंट रखे हैं वहाँ पर जाकर उसे ओपन या फिर सेलेक्ट कर देंगे। जैसे मेरा हाई स्कूल का मार्कशीट यहाँ पर है, मैं यहाँ पर क्लिक करके ओपन पर क्लिक कर दूँगा। इसके बाद देखिए हमारा डॉक्यूमेंट अपलोड हो चुका है। अब हम नीचे आएंगे और यहाँ से नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। चलिए हम नेक्स्ट पर क्लिक कर देते हैं। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने फिर एक नया पेज, यहाँ आपको कुछ नहीं करना है, बस यहाँ देखिए अगर आपका नाम सही है तो आप नीचे दिए हुए ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया पेज खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आपको फिफ्टी रुपये का पेमेंट करना पड़ेगा। ऊपर लिखा गया है यहाँ आपको पचास रुपये देना पड़ेगा। तो चलिए हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं। आई ईयर भाई कन्फर्म पर क्लिक कर देंगे। कंफर्म करने के बाद मेक पेमेंट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही मेक पेमेंट पर क्लिक करेंगे हमारे सामने कई सारे ऑप्शंस आ जाते हैं पेमेंट करने के लिए। देखिए यहाँ पे हमें credit card, debit card, net banking, wallet, Paytm. जैसे हम नेट बैंकिंग से करना चाहते हैं तो नेट बैंकिंग पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे हम H D F C bank से देना चाहते हैं तो एच डी एफ सी पर क्लिक करेंगे, प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे अपना यूज़र आईडी पासवर्ड डाल के पचास रुपये का पेमेंट कर देना है। यूज़र आईडी डाल के कंफर्म पर क्लिक कर देंगे, कंटिन्यू पर। इसके बाद पासवर्ड डाल के आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा। देखिए हमारा पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है। यहाँ पर देखिए हमारा रिसिप्ट बनके तैयार हो गया, सक्सेस हो चुका है। अगर हम चाहें तो इसे अकाउंट में अकाउंट नॉलेजमेंट स्लिप को डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए हमारा अकाउंट नॉलेजमेंट स्लिप डाउनलोड हो चुका है। अगर हम चाहें इसे देखना चाहते हैं तो हम इस डाउनलोड फाइल पर जाकर इसे देख सकते हैं। चलिए हम अपने डाउनलोड फाइल को एक बार देख लेते हैं। हम जैसे इस पर क्लिक करेंगे हमारा अकाउंट नॉलेजमेंट स्लिप आपके सामने आ जाएगा।
इसके बाद देखिए यहाँ पे आपका आधार कार्ड नंबर शो करेगा, यू आर एन नंबर से करेगा। आप यू आर एन नंबर को कॉपी करके रख लेंगे ताकि आप अपने आधार कार्ड में अपडेट हुए हिस्ट्री को चेक कर सकें। आप इस U R U R N number के थ्रू अपने आधार कार्ड को चेक कर सकते हैं। यहाँ पर क्लिक करके डाउनलोड या प्रिंट कर सकते हैं। चलिए हम पीछे वाले बैक पेज पे आते हैं। अब यहाँ पर क्लिक करके ऑन द डैशबोर्ड पे जाते हैं। चलिए हम ऑन द डैशबोर्ड पे चले जाते हैं। यहाँ पर देखिए हमें एक और ऑप्शन।
अब अगर हमें यहाँ पे अपना आधार कार्ड का पीवीसी कार्ड मंगवाना है तो यहाँ पर हम क्लिक कर देंगे। मतलब प्लास्टिक कार्ड बनवाना है तो पीवीसी कार्ड पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपका आधार कार्ड आपके सामने खुल के आ जाएगा। यहाँ से आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर भी आपको पचास रुपये का पेमेंट करना होगा। मेक पेमेंट पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे आप कई तरीके से पेमेंट कर सकते हैं। जैसे आप यूपीआई से करना चाहते हैं तो यूपीआई पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ़ोनपे, गूगल पे, भीम, पेटीएम जिसके थ्रू करना चाहते हैं कर सकते हैं आप। इसके बाद आपका अकाउंट नॉलेजमेंट स्लिप बनके तैयार हो जाएगा। यू आर एन नंबर देगा, उसके थ्रू आप चेक कर सकते हैं आपका अपडेट हुआ है या नहीं हुआ है। अपडेट स्टेटस को चेक कर सकते हैं। यहाँ पर क्लिक करके अपना अपडेट स्टेटस चेक कर सकते हैं। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना आधार कार्ड नंबर फिल करना है, कैप्चर फिल करना है, सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है। आपका स्टेटस आपके सामने खुल के आ जाएगा। जैसे मेरा स्टेटस है देखिए लिख रहा है कि अभी पेंडिंग में है, ट्वेंटी फोर आवर्स में अपडेट हो जाएगा। अगर आपको हमारे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर।